सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज हम आपको इस video में कुछ ही सेकंड्स में photo का बैकग्राउंड कैसे remove करते हैं वह बहुत ही आसान स्टेप्स में आपको बताऊंगा। photo का बैकग्राउंड कैसे remove करेंगे तो आप इसे अपने mobile, लैपटॉप या कंप्यूटर से बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। अगर आप एक प्रोफेशनल फ़ोटो एडिटर हैं या फिर आप एक यूट्यूबर हैं, ब्लॉगर हैं, तो अक्सर आपको अपनी photo का बैकग्राउंड चेंज करना पड़ता होगा। तो आप लोग मेरे इस video को अंत तक देखें कि हम लोग photo का बैकग्राउंड स्टेप बाय स्टेप कैसे चेंज करते हैं। तो आप लोग देखें और हम video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि photo का बैकग्राउंड remove करने के लिए हमारे पास ज़रूरी चीज़ें क्या होनी चाहिए। जैसे कि मेरे पास या तो mobile फ़ोन हो, लैपटॉप हो, कंप्यूटर हो, इन तीनों में से कोई भी एक चीज़ होनी चाहिए। फिर इन तीनों में हमें कोई भी एक ब्राउज़र होना चाहिए। Browser like in the sense Google Chrome browser, Mozilla Firefox, कोई भी ब्राउज़र। फिर उसके बाद में प्रॉपर इंटरनेट कनेक्टिविटी होनी चाहिए। इंटरनेट कनेक्टिविटी का मतलब मेरे पास नेट होना चाहिए। तो मेरे पास एक mobile है, तो पूरा प्रोसेस हम आपको mobile फ़ोन पर करके दिखाते हैं। तो हम लोग अपने mobile फ़ोन की स्क्रीन पे चलते हैं। तो हम लोग अपने फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हैं और सर्च बार में हम लोग टाइप करेंगे रिमूव। जैसे ही हम लोग रिमूव लिखते हैं तो देखिए कि सर्च बार में नीचे नोटिफिकेशन में आ गया रिमूव बीजी। तो हम लोग रिमूव बीजी टाइप करके सर्च करते हैं। जैसे ही हम लोग रिमूव बीजी टाइप करके सर्च करते हैं तो मेरे सामने इस तरह का एक पेज ओपन होकर आता है और आप लोग इसको डायरेक्ट लिंक से भी ओपन कर सकते हैं। जो लिंक आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे दिया हुआ है, ये देखिए लिंक हमारा दिया हुआ है W W W dot remove dot B G. तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप लोग उस पर क्लिक करके डायरेक्ट इस पेज पर जा सकते हैं। जैसे ही हम लोग इस पे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने एक इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मेरा रिमूव इमेज बैकग्राउंड और यहाँ पर अपलोड इमेज लिखा हुआ है। तो हम लोग यहाँ पर अपने mobile फ़ोन को डेस्कटॉप मोड में लगा लेते हैं। तो आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे कि यहाँ पे एक लिखा हुआ है अपलोड इमेज का। तो हम लोग यहाँ पर अपलोड इमेज बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग यहाँ अपलोड इमेज बटन पे क्लिक करते हैं तो हमको अपनी mobile फ़ोन की गैलरी में रिडायरेक्ट कर दिया जाता है। तो हम लोग mobile फ़ोन की गैलरी में आ जाते हैं। तो हमें जिस भी photo का बैकग्राउंड सेलेक्ट करना होता है तो हम लोग उस photo को क्लिक करते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर photo का बैकग्राउंड रिमूव करूँगा, मैं उस photo को यहाँ से टिक करता हूँ। तो हम लोगों को ये photo सेलेक्ट करना है। तो जैसे ही हम लोग इस photo पे क्लिक करते हैं तो आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पे ऊपर डन लिख के आ रहा है। तो हम लोग इस डन वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग डन वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो मेरी जो photo है अपलोड होने लगती है। कि जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मेरी photo यहाँ पर अपलोड हो रही है। जैसा कि आप सब लोग देख रहे हैं कि photo अपलोड होने के बाद में मेरी photo इस तरह से खुलकर आ गई है। तो मेरा पहले ओरिजिनल बैकग्राउंड क्या था मैं आपको दिखाता हूँ। हम लोग ओरिजिनल पर टैप करेंगे तो आप देख लीजिए मेरा पहले इस photo का बैकग्राउंड ये था। जब हमने photo को वहाँ अपलोड कर दिया तो हमारे इस एप्लीकेशन ने तुरंत ही photo का बैकग्राउंड रिमूव करके इस तरह का बैकग्राउंड दिया। तो हम आपको बताना चाहेंगे कि आप लोग इस के द्वारा आप लोग अपनी फ़ाइल को दो एक्सटेंशंस में सेव कर सकते हैं। आप हमेशा याद रखिए फ़ाइल के दो एक्सटेंशन, कई सारे एक्सटेंशन होते हैं। तो हमारी ये जो साइट है ये फ़ाइल को दो एक्सटेंशन में सेव करती है, एक पीएनजी फॉर्मेट में, एक जेपीईजी फॉर्मेट में। तो मेरी photo जो इस समय बैकग्राउंड रिमूव हुआ है ये पीएनजी फॉर्मेट में है। तो जब हम लोग यहाँ डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे, जैसे ही यहाँ डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे तो मेरी photo डाउनलोड हो जाएगी। तो हम लोग यहाँ पर डाउनलोड बटन पे क्लिक करते हैं तो आप देख रहे हैं कि मेरी photo यहाँ पे डाउनलोड हो गई है। हम लोग इसको ओपन करते हैं तो आप देखिए मेरी photo पीएनजी फॉर्मेट में सेव हो गई है। पर हमें इसका बैकग्राउंड और भी आप कई सारे बैकग्राउंड इसमें लगा सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर जो एडिट बटन दिया हुआ है इस एडिट बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो नया पेज खुलेगा उसमें कई सारे बैकग्राउंड आ जाएंगे, कलर आ जाएंगे। जो भी आप बैकग्राउंड अच्छा लगे वो आप लगा सकते हैं, जो कलर अच्छा लगे वो आप कलर लगा सकते हैं। तो हम लोग एडिट बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही एडिट बटन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का हमारे सामने इंटरफेस आएगा। तो आप लोग देख रहे होंगे कि photo में इधर कई सारे ऑप्शन आ रहे हैं, कई सारे बैकग्राउंड आ रहे हैं। आप इस photo पर कोई भी बैकग्राउंड बहुत ही आसानी से सिर्फ सिंपल एक क्लिक करने पर ही आप लोग अपलोड कर सकते हैं। कि जैसे मान लो हम लोग इस बैकग्राउंड पे क्लिक करते हैं कोई बैकग्राउंड आप ले लीजिए, इस बैकग्राउंड पे क्लिक करते हैं तो बैकग्राउंड हमारा ऑटोमेटिक वो आ जाएगा। देखिए मैंने उस पर क्लिक किया, हमारा बैकग्राउंड इस फ़ोटो पर ऑटोमेटिक आ गया। कोई दूसरा बैकग्राउंड हम लोग सेलेक्ट करते हैं, जैसे हमने ये वाला बैकग्राउंड सेलेक्ट किया तो मेरा बैकग्राउंड सिर्फ सिंपल क्लिक में ये बैकग्राउंड आ गया। देखिए मेरा कितना अच्छा बैकग्राउंड आ गया फ़ोटो में। तो आप लोग इस फ़ोटो को यहाँ पे जैसे ही हम डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे वो ये फ़ोटो इस बैकग्राउंड में डाउनलोड हो जाएगी। हम लोग डाउनलोड बटन पे क्लिक करते हैं तो देखिए हमारी जो इमेज है वो यहाँ पे क्लिक करने पर डाउनलोड हो जाएगी। मेरी इमेज डाउनलोड हो चुकी है तो हम लोग ओपन बटन पे क्लिक करते हैं तो आप देख रहे हैं कि मेरी फ़ोटो का बैकग्राउंड क्या था और सिर्फ जस्ट वन क्लिक में मेरी फ़ोटो का बैकग्राउंड कितनी आसानी से बदल गया। तो हम लोग यहाँ से बैक जाएंगे और भी यहाँ पे बात करते हैं कि कलर की। जैसे ही आप यहाँ ये देखो, यहाँ पे हमारा एक कलर बटन दिया हुआ है, ये देखिए कलर लिखा हुआ है। जैसे हम लोग इस पर टैप करेंगे तो हमारे सामने फ़ोटो के सामने सिंपल प्लेन कलर आ जाएंगे। जैसे हमने इस कलर पे क्लिक किया तो देखिए हमारी फ़ोटो जो है इस कलर में आ गई। तो हम लोग यहाँ डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड इमेज पे क्लिक करेंगे, फिर डाउनलोड क्लिक करते हैं और फ़ोटो डाउनलोड होने के बाद ओपन करते हैं। ये फ़ोटो मेरी ओपन होकर आ गई। इसका मतलब ये है कि अगर आप फ़ोटोशॉप पर कोई भी फ़ोटो प्रिंट करना चाहते हैं और एक अच्छा बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं तो जस्ट इस साइट पे जा कर के सिर्फ कुछ ही सेकंड्स में आप फ़ोटो का बैकग्राउंड रिमूव करके फ़ोटोशॉप पर फ़ोटो प्रिंट कर सकते हैं। इसका वीडियो मैं अलग से बना दूंगा, आप लोग वो देख सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि किसी भी फ़ोटो का बैकग्राउंड हम लोग कैसे हटाते हैं और किसी भी फ़ोटो का बैकग्राउंड हटाना कितना आसान है। इस तरह आप आसानी से और बहुत ही कम समय में किसी भी फ़ोटो का बैकग्राउंड हटा सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि फ़ोटो का बैकग्राउंड रिमूव कैसे करते हैं आप सब समझ गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताएं। धन्यवाद।